हेलो दोस्तो लर्न विर टेकनोरजी चैनल में स्वागत है आप सभी का उमीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे दोस्तो आज इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे ट्रैफिक इंस्पेक्टर पोस्ट कोड 819 का पेपर जो की आज यानि की 22 अगस्त को कंडक्ट करवाया ग हाली हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले पहुंचे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को तो इस वीडियो में हम फर्स्ट जो हमाचल जी के और जो करेंट अफियर पूछा था उसको डिसकस करेंगे और उसके बाद जो है कंप्यूटर सेक्शन को सॉल्व करेंग तो बाकी जो सेक्शन होगा वो नेक्स्ट वीडियो में आएगा तो यहां पर जो फर्स्ट क्वेस्टन पूछा है हाव मैनी मीनिंग्फुल इंगलिश वर्ड्स केन बी मेड विद लेटर इनल ठीक है यूजिंग इच लेटर ओनली वन्स इन इच वर्ड तो यहां पूछा होगा वो होगा ओप्शन सी ठीक है तीन शब्ड जो हें से बन सकते हैं नेक्स्ट क्वेशन है दा आर्म्ड फोर्सस ऑफ विच कंट्री पार्टिसिपेटेड इन दी रिपब्लिक डेड प्रेड अफ इंडिया इन दी एर 2021 तो जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ओप्शन भी ठीक है बंगलादेश नेक्स्ट क्वेशन है विच कंट्री रिसंट्री साइंड एन ओर्डर तो अलोग ट्रांसजेंडर पार्टिस टू सर्व इन मिल्ट्री रोल्स ठीक है तो इसका जो करेक्ट अंसर होगा ओप्शन बी होगा यॉनाइट स्टेट्स ठीक है रिलीज्ट दा वाल्ड एकोनोमिक सिच्वेशन एंड प्रोस्पेक्ट टू थाजन ट्वेंट ट्वेंटीवन तो जो फॉर्थ का करेक्ट अंसर होगा वो ओप्शन सी होगा यॉनाइट नेशन ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है विच इंडियन स्टेट अज रिसंटली वाइल एप्लिकेशन है विन रिसंटली ड्वाइब वाइब इच इंस्टिटूशन तो इसका जो करेक्ट अंसर होगा ओप्शन ए होगा नेशनल इंफरमेटिक सेंटर ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है दे वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन है थाज कोलाबरेटेट इसका जो करेक्ट अंसर होगा ओप्शन ए होगा ठीक है फाइजर नेक्स्ट क्वेशन है मुहमद इस्टाई जो हाल ही में समचार में थे किस देश के प्रधान मंत्री है तो जो यह प्रधान मंत्री है यह रहने वाले हैं आपके फैलिस्तीन के ठीक है फैलिस्तीन के यह प्रेजिडेंट है नेक्स्ट क्वेशन है तो शाली नैशनल क्राफ्ट समेला वाज रिसंटली और गनाइस्ट इन विच स्टेट और युनियर टेटरी ठीक है तो इसका जो करेक्ट अंसर होगा ओप्शन ए ठीक है और इशा और लारजेस्ट आइडेंटिटी प्लेटफॉर्म तो इसका जो दस्वें का सही अंसर होगा वह ओप्शन डी ठीक है नन आफ दीस अब अब तो इनका जो ऑथर का नाम है वो है राम सेवक शर्मा ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है विच कंट्री वाज इन फोकस एड़ दी फिफि 51st International Film Festival of India IFFI in Goa तो इसका जो ग्यारवें का जो करेक्ट अंसर होगा ओप्शन डी होगा ठीक है बंगलादेश नेक्स्ट क्वेशन की बात करें तो टोटल जियोग्राफिकल एरिया अंडर फोरेस्ट इन हिमाचल प्रदेश इज तो इसका जो करेक्ट अंसर होगा ओप्शन ए होगा ठीक है 37,033 किलोमेटर स्केर नेक्स्ट क्वेशन है कोट एंड बंदला धार आर लोकेटेड इन साइफ सेंचरी है वो किस जिले में स्तित है तो यह है आपकी चमबा डिस्टिक में ठीक है ओप्शन ए जो है करेक्ट हो जाएगा 14 का नेक्स्ट क्वेशन है देहार इस ट्रिविटरी ऑफ विच रिवर आफ हिमाचल प्रदेश तो जो यह नदी है यह है साहिक नदी ब्यास की ठीक है ओप्शन डी जो है करेक्ट हो जाएगा नाम नन अफ दीज अब तो इसका अंसर जो है व्यास रिवर रहेगा नेक्स्ट क्वेशन है रूपा वैली इस इन विच डिस्ट्रिक्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश जो आपकी रूपा वैली है वो है आपकी किन और डिस्ट वुदा फेस्टिवल वाल निर्मन्ड कुल डिस्टिक्ट में मनाया जाता है तो नेक्स्ट क्वेशन है यन पर गोची फेस्टिबल is celebrated in which district of हिमाचर प्रदेश तो ये जो है आपका लहोल स्पीती में मनाया जाता है option D correct होगा और इसको जो है गोट सी भी कहा जाता है ठीक है next question है रानी क्यारगरी रानी क्यारगरी हिमाचर प्रदेश के किस जीले से समबंदित है तो जो इसका correct answer होगा option D ठीक है मन्डी डिस्टिक से जो है ये समबंदित है next question है गर्ड कुपर लेक is located in which district of हिमाचर प्रदेश तो इसका correct answer A होगा शिमला ठीक है next question है first governor general to visit शिमला वाज तो इसका जो correct answer है वो option D होगा ठीक है ये question कल विए एंट्रेंस टेस्ट में भी आया हुआ था next question है first private university of हिमाचर प्रदेश तो इसका जो correct answer होगा A option होगा JP university of information technology ठीक है next question है दलोजी वाज फाउंडड इन विच ये तो डलोजी जो है आपकी 1854 में found हुए ठीक है 1854 में 1854 में तो यहां पर option में नहीं बताया है ठीक है next question है सिर्मौरी ताल फोर्ट is located at which place in हिमाचर प्रदेश तो जो इसका correct answer होगा option D ठीक है पॉंटा साइब नेक्स्ट क्वेशन है विच इस पॉपलरली नौन एस लेंड आफ ग्रैप्स तो रिवा जो है यहां अंसर हो जाएगा ठीक है अंगूरु की भूमी रिवा को कहा जाता है नेक्स्ट क्वेशन है अर्द नारिश्वर मंदिर हिमाचर प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है तो जो इसका correct answer होगा 26 का तो इसका correct answer हो जाएगा आपका D option sorry B option 26 का जो है B option correct होगा मंडी नेक्स्ट क्वेशन है जो आपका ठेवगरज की स्थापना किस ने की थी तो इसकी जो स्थापना की थी वो जाएचंद ने की थी ये question काफी वार repeat हो चुकाया ठीक है जेवाइटी में भी आया हुआ था भूरी सिंख museum जो है उसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी ये question भी यहाँ पर पूछा गया है तो इसका correct answer जो है C रहेगा ठीक है 1908 में और ये चंबा डिस्टिक में स्थित है ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है जो आपका territorial council है हिमाचर परदेश की वो कब खतम की गई थी बताया है तो territorial council was abolished in which year in हिमाचर परदेश तो ये खतम हुई थी आपकी समापत 1963 में तो correct answer जो आपका D हो जाएगा नेक्स्ट क्वेशन है आपका हिमाचर परदेश की उहल तीन जल विद्यूत परियोजना की कारेकारी agency कौन सी है तो इसका जो correct answer होगा A होगा HP, SEB ठीक है नेक्स्ट क्वेशन है यहाँ पर नेक्स्ट क्वेशन है कार्थी is a folk dance of which district of हिमाचर परदेश तो जो 31 का जो answer होगा option A correct हो जाएगा ठीक है 31 sorry कुलू तो आगे दोस्तों हम अब इसके बाद जो है computer section को solve करेंगे तो दोस्तों यह computer section यहाँ से आया है ठीक है तो यहाँ पर first question पूछा है the brand of any computer system तो जो computer का brand होता है उसे CPU कहते है option C correct होगा और यहाँ पर question पूछा है the qwerty keyboard तो यह keyboard होता है इसका exact answer तो मुझे मालूम नहीं है लेकिन इसका जो है यह similarly तीने option इसके correct है तो इसका जो है option D जो है ठीक हो जाएगा all of these ठीक है next question है this is a collection of information saved as a unit तो इसका option ठीक होगा file ठीक है next question है यहाँ पर this is not a valid version of MS office तो यह सारे जो है MS office के valid version है लेकिन office 99 जो है वो नहीं है तो option C जो है इसका correct हो जाएगा next question है to activate office assistant in MS world click at dash menu तो इसका जो है answer D correct हो जाएगा help menu पे आपने click करना है next question है in MS world usage of auto correct and auto test is restricted to तो इसका answer जो है D correct हो जाएगा next question है in MS world to get to the symbol dialogue box click on the dash menu and choose symbol तो इसका जो सही answer होगा insert menu होगा ठीक है option D next question है each line represents how many letters in word star तो इसका एए option जो है correct हो जाएगा next question है dash is a family of styles such as aerial Geneva moderns etc तो इसका जो correct answer होगा वो होगा font family ठीक है MS office में आप वहाँ पे जाना तो आपके पास यह option मिल जाएगा font family ठीक है next और यह last question है इस वीडियो का to print a document press dash key to then press enter तो आपको जो है Ctrl plus P press करना है उसके बाद आपने enter करना है तो आपका जो document हो प्रेंट हो जाएगा तो option B जो है इसका correct हो जाएगा दोस्तों यह थे हिमाचर जी के और current affair और computer sections के question तो बाकी जो question रहे हैं इंडिया जी के का और Hindi English section तो उसको मैं next वीडियो में discuss करूँगा तो उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों अगर कोई doubt हो कोई query हो कोई आपको लगता है question गलत बताया हो तो आप comment box में comment भी कर सकते हैं तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद